बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, welcome to Chop Junction. आज हम आपके साथ बनाएंगे मिलके बहुत ही मज़ेदार से chikar cholay. सबसे पहले आप एक किलो चने भिगोकर उबाल लें। दाल मसूर एक प्याली भिगो के उबाल लें। प्याज लें एक अदद बड़े साइज़ की, उसे क्यूब्स में काट लें। लहसुन अदरक फ्रेश हमने कूटा है दो खाने के चम्मच। नमक हस्बे ज़ायका, लाल मिर्च पाउडर एक खाने का चम्मच, धनिया पाउडर एक चाय का चम्मच, ज़ीरा जो फ्रेश कूटा है एक चाय का चम्मच, काली मिर्च आधी चाय की चम्मच, हल्दी पाउडर आधा चाय का चम्मच और गरम मसाला है साबुत। चार अदद लकड़ियाँ हैं दालचीनी की, दो मोटी इलायची, तीन अदद सब्ज़ इलायची हैं, पाँच से छः अदद हमने लौंगे ली हैं और पंद्रह सोलह दाने काली मिर्च के हैं। गार्निश के लिए लेंगे कटा हुआ अदरक, हरी मिर्च और धनिया। कुकिंग ऑयल डेढ़ प्याली, टमाटर लेंगे एक अदद। सबसे पहले हम डेढ़ प्याली घी को हल्का सा गर्म करेंगे, उसमें प्याज शामिल करेंगे और इसे पिंक होने तक हम सौते करेंगे। प्याज को हमने चलाया, इसे पकने दिया। ये बहुत ही मज़ेदार से चने बनते हैं, बहुत ही यम्मी। चाहे आप इसे नान के साथ खाएं, चाहे राइस के साथ, चाहे वैसे सादे भी खाएं। ये देखिए प्याज के ऊपर हल्का सा कलर आ रहा है। जैसे ही पिंक कलर आए तो इसमें हम शामिल कर देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। इसके साथ ही शामिल करेंगे टमाटर और इसको एक मिनट तक हम पकाएंगे। एक मिनट तक पकने से लहसुन अदरक की बहुत ही प्यारी सी खुशबू आ रही है और इसको अब हम ब्लेंडर में डाल लेंगे और अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लेंगे। ब्लेंडर से निकालने के बाद हम एक कप पानी शामिल करेंगे और उबाल आने तक इसका इंतज़ार करेंगे। जैसे ही उबाल आए इसके अंदर हम शामिल कर देंगे तमाम मसाले जो हमने प्लेट में रखे थे, सबको इकट्ठे ही डाल देना है जी। तो मसाले ऐड करने के बाद हम इसको हिलाएंगे, मिक्स करेंगे अच्छी तरह और इसे भूनेंगे। पाँच से सात मिनट तक भूनने से बहुत ही अच्छा सा मसाला तैयार हो जाएगा, खुशबूदार सा, घी अलग हो जाएगा, मसाला अलहदा हो जाएगा। ये देखें, अब हम घी जो है वो सारा एक बर्तन में अलग से निकाल लेंगे, क्योंकि घी साथ पकाने से चनों के अंदर एब्जॉर्ब हो जाएगा, वो अलग से बाहर नहीं निकलेगा। इसका खुशबू और फ्लेवर सब घी के अंदर है। ये गार्निश में हम यूज़ करेंगे, बहुत ही प्यारा लगता है। दाल जो कि हमने ब्लेंड करके रखी थी वो बाकी मसाले में शामिल करेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। बहुत अच्छी तरह हमने दाल को मिक्स किया और इसे पाँच मिनट तक पकने के लिए छोड़ देंगे। जैसे ही इसके अंदर बबल्स बनने शुरू हों, आप उबले हुए चने इसमें शामिल कर दें। चनों के अंदर थोड़ा सा पानी था, तकरीबन एक गिलास, जो उबलते वक्त इसके अंदर ही था, वो हमने साथ ही ऐड कर दिया। अब इसको चम्मच के साथ अच्छी तरह से मिक्स करें और तेज़ आंच पर दस से पंद्रह मिनट तक पकाएं। पकने के दौरान ये देखें जी, अब बहुत ही गाढ़ा सा मसाला तैयार हो गया हमारा।
अब ये डिश आउट करने के लिए बिल्कुल रेडी है। गार्निश करेंगे हम इसको, घी डालेंगे और हरा धनिया, अदरक और हरी मिर्च डालेंगे। बहुत ही मज़ेदार से chikar cholay हमारे बिल्कुल रेडी हैं। मज़े से आप इंजॉय करें। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। रेसिपी पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।